नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
पीएम मोदी की पहल पर पचहत्तर हजार युवाओं को मिला नौकरी, 10 lack naukri देने का अभियान। नरेंद्र मोदी सरकार के 10 लाख युवाओं को रोजगार देने के अभियान का धनतेरस के दिन आगाज हुआ। इसमें पचहत्तर हजार युवाओं को नियुक्ति पत्र सौंपा गया। झारखंड में दो सौ बहत्तर युवाओं को नियुक्ति पत्र सौंपा गया है। झारखंड की राजधानी Ranchi में एकमात्र केंद्र बनाया गया था, जहां युवाओं को अपॉइंटमेंट लेटर दिया गया। बता दें, झारखंड में छह विभागों ने ये नौकरियां दी है। सबसे ज़्यादा नौकरी भारतीय रेलवे ने दिया है। इसके बाद पोस्ट ऑफिस और बैंकों का नंबर आता है। रेलवे ने 133 लोगों को नौकरी दी है, जबकि डाक विभाग में 50 युवाओं को रोजगार मिला है। बैंकों में 32 लोगों की नौकरी लगी है। सबसे ज़्यादा 17 लोगों की नियुक्ति सेंट्रल बैंक में हुई, जबकि छः लोगों को केनरा बैंक, चार लोगों को बैंक ऑफ महाराष्ट्र, वहीं तीन लोगों को झारखंड ग्रामीण बैंक और दो लोगों को इंडियन बैंक में नौकरी का अपॉइंटमेंट लेटर मिला है। 25 अक्टूबर को लगेगा आंशिक सूर्य ग्रहण। 25 अक्टूबर को आंशिक सूर्य ग्रहण लग रहा है, जो देश के कई हिस्सों में देखा जाएगा। इसके साथ ही झारखंड के दो जिलों Ranchi और हजारीबाग के साथ साथ आसपास के इलाके से आसमान साफ रहने पर कुछ मिनटों के लिए दिखाई देगा। बता दें, कोलकाता मौसम केंद्र और पोजिशनल एस्ट्रोलॉजी सेंटर कोलकाता से जारी सूर्य ग्रहण रिपोर्ट के विश्लेषण के आधार पर Ranchi मौसम केंद्र के वैज्ञानिक उपेंद्र श्रीवास्तव ने बताया है कि Ranchi और हजारीबाग में सूर्य ग्रहण दिखाई देगा। Ranchi और हजारीबाग में शाम चार बजकर अड़तालीस मिनट से सूर्यास्त तक सूर्य ग्रहण दिखेगा। 25 अक्टूबर को हजारीबाग में सूर्यास्त शाम पाँच बजकर चौदह मिनट और Ranchi में सूर्यास्त पाँच बजकर पंद्रह मिनट पर होगा। झारखंड के लड़कियों को सरकार दे रही चालीस हजार का आर्थिक लाभ। झारखंड में हेमंत सोरेन सरकार इन दिनों बड़े पैमाने पर लड़कियों को आर्थिक लाभ दे रही है। इस योजना का नाम है सावित्री बाई फुले किशोरी समृद्धि योजना। बता दें, इस योजना के तहत झारखंड सरकार आठवीं से लेकर बारहवीं कक्षा तक में पढ़ने वाली लड़कियों को नगद सहायता राशि दे रही है। इस योजना का आवेदन पीडीएफ प्रारूप में Jharkhand dot G O V dot in पर उपलब्ध है। इसे अपलोड कर सावित्रीबाई फुले किशोरी योजना का लाभ उठाया जा सकता है। हेमंत सोरेन सरकार इन लड़कियों को कुल बीस हजार रुपये की राशि प्रदान कर रही है। बता दें, कक्षा आठ में नामांकन पर सरकार की ओर से पच्चीस सौ रुपये, वहीं नौवीं में नामांकन पर पच्चीस सौ रुपये, दसवीं में दाखिला लेने पर पाँच हज़ार रुपये, ग्यारहवीं में पाँच हज़ार रुपये और बारहवीं में पाँच हज़ार रुपये, वहीं अठारह और उन्नीस वर्ष की आयु प्राप्त करने पर सरकार की ओर से एक मुश्त अनुदान के रूप में बीस हज़ार रुपये दिए जाएंगे। कुल मिलाकर चालीस हज़ार रुपये दिए जा रहे हैं।
सरना धर्म कोड पर पीएमओ ने लिया संज्ञान, अमित शाह से मिलेंगे सालखन मुर्मू। जनगणना के कॉलम में जनजातीय समुदाय के लिए सरना धर्म कोड की मांग तूल पकड़ रही है। उड़ीसा, बंगाल के बाद झारखंड की राजधानी Ranchi में राष्ट्रपति और प्रधानमंत्री की तस्वीरों के साथ इस संबंध में आंदोलन कर रहे आदिवासी सेंगेल अभियान के प्रमुख सालखन मुर्मू की आवाज़ प्रधानमंत्री कार्यालय पीएमओ तक पहुँच चुकी है। सालखन मुर्मू चार नवंबर को गुवाहाटी में इसी मांग को लेकर अगला प्रदर्शन करने वाले हैं। अपनी मांग के प्रति ध्यान आकृष्ट कराने के लिए उन्होंने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से समय मांगा था। बता दें, पीएमओ ने इस पर संज्ञान लेते हुए उन्हें सूचित किया है कि प्रधानमंत्री चाहते हैं कि वे इस संदर्भ में केंद्रीय गृह मंत्री से मुलाकात करें। पीएमओ से जवाब मिलने के बाद सालखन मुर्मू ने इस संबंध में तैयारी आरंभ कर दी है। त्योहार को लेकर पुलिस अलर्ट। धनतेरस दिवाली के लिए शहर की सुरक्षा बढ़ा दी गई है। इसके लिए शहर में थानों के पुलिसकर्मी व गश्ती दल के अलावा 500 अतिरिक्त पुलिसकर्मियों को तैनात रहने का निर्देश है। बाजारों में सादे लिबाज में भी पुलिस तैनात रहेंगे। बता दें, धनतेरस बाजार विशेष तौर पर गहनों व बर्तनों की दुकानों के आसपास विशेष चौकसी रहेगी। इस संबंध में उपायुक्त और एसएसपी ने संयुक्त रूप से निर्देश जारी किया है। किसी भी अप्रिय स्थिति से निपटने के लिए क्यूआरटी, अग्निशमन व बाइक दस्ते का गठन किया गया है। बता दें, Ranchi पुलिस ने कुछ स्थानों को संवेदनशील माना है। ऐसे 27 स्थान चिन्हित किए गए हैं जहां पुलिस अधिकारी टीम के साथ रहेंगे। Ranchi में भ्रमण कर अपराध वाले हॉटस्पॉट को चिन्हित किया गया है। दीपावली पर भारतीय रेल ने दिया बड़ा तोहफा। भारतीय रेल मुंगेर के लोगों को दीपावली के पहले बड़ा तोहफा मिला है। बता दें, भागलपुर जमालपुर के रास्ते गोड्डा टाटा नगर के बीच नई साप्ताहिक ट्रेन का शुभारंभ कर दिया गया। गोड्डा सांसद निशिकांत दुबे, मालदा डीआरएम ने हरी झंडी दिखाकर ट्रेन को रवाना किया। पहले दिन यह ट्रेन उद्घाटन स्पेशल बनकर चलेगी। 24 से अक्टूबर से टाटा नगर और 26 अक्टूबर से गोड्डा से नई ट्रेन का परिचालन नियमित होगा। नई ट्रेन का ठहराव मुंगेर के अलावा बांका, लखीसराय और भागलपुर जिले के कई स्टेशनों पर दिया गया है। बता दें, टाटा नगर से नई ट्रेन हर सोमवार को दोपहर एक बजकर चालीस मिनट पर चलेगी और मंगलवार की सुबह सात बजकर बीस मिनट पर गोड्डा पहुंचेगी। झारखंड में होमगार्ड को बड़ी खुशखबरी। गृह रक्षा वाहिनी सह अग्निशमन की एडीजी सुमन गुप्ता ने गृह रक्षा वाहिनी के सभी जिला समादेष्टा को सख्त आदेश दिया है कि वैसे सरकारी कार्यालय जहां निजी सुरक्षा गार्ड लगाए गए हैं, वहां उनके स्थान पर गृह रक्षकों की तैनाती सुनिश्चित कराए। एडीजी ने यह भी कहा है कि पूर्व में भी अनुपालन पर रिपोर्ट मांगी गई थी, लेकिन अब तक रिपोर्ट नहीं मिली, जो कार्य प्रणाली की उदासीनता को दिखा रही है। एडीजी के आदेश पर गृह रक्षा वाहिनी सह अग्निशमन के डीआईजी ने शुक्रवार को इससे संबंधित आदेश जारी कर दिया है। जारी आदेश के अनुसार गृह विभाग ने 12 अप्रैल 2021 व 27 अगस्त 2022 को एक पत्र जारी किया था, जिसमें राज्य सरकार के किसी भी विभाग में सुरक्षा कार्य के लिए निजी सुरक्षा गार्डों को नहीं लगाए और आवश्यकता अनुसार गृह रक्षकों को ही प्रतिनियुक्ति पर लेकर सुरक्षा कार्य में लगाए।
झारखंड में पाँच नवंबर से सभी स्कूलों में चलेगा किक फॉर झारखंड। खेलों को बढ़ावा देने के उद्देश्य से राज्य सरकार का शिक्षा विभाग बड़े स्तर पर खेल प्रतियोगिताओं का आयोजन करने जा रहा है। झारखंड शिक्षा परियोजना परिषद की ओर से किक फॉर झारखंड नाम से यह प्रतियोगिता पाँच नवंबर से शुरू होगा, जो पंद्रह दिसंबर तक चलेगी। इसमें प्राथमिक, मध्य माध्यमिक और हाई स्कूल के अलावा कस्तूरबा गांधी आवासीय बालिका विद्यालय व मॉडल विद्यालय के विद्यार्थी भाग लेंगे। बता दें, जेईपीसी ने इसके आयोजन के लिए पूरा शेड्यूल जारी कर दिया है। सरकारी स्कूल में अध्ययनरत विद्यार्थियों के बीच अनुशासन, नेतृत्व क्षमता का विकास, टीम भावना, प्रतिस्पर्धा की भावना व निर्णय लेने की क्षमता समेत सर्वांगीण विकास की अवधारणा के साथ प्रतियोगिता का आयोजन किया जा रहा है। सरना धर्म कोड के लिए 12 नवंबर को जंतर मंतर पर महाधरना। राष्ट्रीय आदिवासी समाज धर्म रक्षा अभियान के तहत 12 नवंबर को दिल्ली के जंतर मंतर में एक दिवसीय महाधरना दिया जाएगा। यह धरना सरना धर्म कोड को शामिल करने की मांग को लेकर दिया जाएगा। इसमें देश के विभिन्न राज्यों से सरना धर्मावलंबी भाग लेंगे। इस कार्यक्रम के आयोजन के लिए तीन सदस्यीय प्रतिनिधिमंडल ने दिल्ली के पुलिस कमिश्नर से मिलकर इसके आयोजन की अनुमति ली। इसमें केंद्रीय सरना समिति के केंद्रीय अध्यक्ष नारायण उरांव, राष्ट्रीय आदिवासी छात्र संघ के राष्ट्रीय अध्यक्ष संगम उरांव समेत अन्य प्रतिनिधि शामिल थे। उन्होंने सभी सरना धर्मावलंबियों समेत कार्यक्रम में युवाओं से भाग लेकर महाधरना को सफल बनाने की अपील की है। 12 दिसंबर को संसद का घेराव करेंगे कुर्मी समाज। टोटेमिक कुर्मी व कुर्मी विकास मोर्चा के कोर कमेटी की शनिवार को हुई बैठक में 12 दिसंबर को संसद घेराव का निर्णय लिया गया है। कमेटी ने यह निर्णय कुर्मी समाज को एसटी में शामिल करने की मांग को लेकर लिया है। बैठक में मोर्चा के नेता शीतल ओहदार ने कहा है कि उनकी मांग पर राज्य व केंद्र सरकार ने ध्यान नहीं दिया तो उग्र आंदोलन किया जाएगा। बैठक में मोर्चा के नेताओं ने पहले प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू को जिम्मेवार ठहराया। वहीं नेताओं ने कहा है कि उनकी गलती के कारण ही तत्कालीन पुराना छोटा नागपुर के कुर्मी समाज को आदिवासी का दर्जा नहीं मिला है। महिला सुरक्षा के लिए ठोस कदम उठाए मुख्यमंत्री। उप मुख्यमंत्री एवं आजसू पार्टी के केंद्रीय अध्यक्ष सुदेश कुमार महतो ने चाईबासा में हुई घटना पर मुख्यमंत्री से महिला सुरक्षा को लेकर ठोस कदम उठाने की बात कही है। उन्होंने कहा है कि टेकरा हाथू चाईबासा में हुई अमानवीय घटना से मन अत्यंत व्यथित है। झारखंड हमेशा से बेटियों के लिए सुरक्षित प्रदेश रहा है, लेकिन अब प्रदेश में दुष्कर्म, हत्या और प्रताड़ना की घटनाएँ लगातार बढ़ती जा रही है। निस्संदेह झारखंड इतना असुरक्षित और असंवेदनशील कभी नहीं था। राज्य सरकार अपराध एवं अपराधियों पर अंकुश लगाने में पूरी तरह से विफल रही है। आजसू पार्टी सरकार से यह मांग करती है कि फास्ट ट्रैक कोर्ट में इस केस की सुनवाई हो तथा अपराधियों को कड़ी से कड़ी सजा मिल सके।
ऑनलाइन फॉर्म फीस का शिक्षा संगठनों ने किया विरोध। झारखंड एकेडमिक काउंसिल की ओर से नौवीं और ग्यारहवीं के ऑनलाइन पंजीयन फॉर्म और मैट्रिक और इंटरमीडिएट के ऑनलाइन परीक्षा फॉर्म के नाम पर लिए जा रहे शुल्क का शिक्षक संगठनों ने विरोध किया है। राज्य के माध्यमिक प्लस टू समेत वित्त रहित शिक्षक संगठनों ने इसे गैर जरूरी बताते हैं। राज्य सरकार और शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो से इस शुल्क के लेने पर रोक लगाने की मांग की है। जो राशि बच्चों से वसूली जा रही है उसे वापस कराने की भी मांग की गई है। बता दें, झारखंड प्लस टू शिक्षक संघ के प्रांतीय अध्यक्ष योगेंद्र प्रसाद ठाकुर ने कहा है कि परीक्षार्थियों के परीक्षा फॉर्म, रजिस्ट्रेशन स्लिप और एडमिशन कार्ड को प्रिंट करने व ऑनलाइन फॉर्म भरने में विद्यालयों को अतिरिक्त रूप से शुल्क का वहन करना पड़ता है, जिसका एक उचित और व्यवहारिक शुल्क जैक की ओर से पूर्व से ही निर्धारित कर दिया जाना चाहिए। केंद्र का 10 लाख रोजगार मेला सिर्फ इवेंट। कांग्रेस। झारखंड प्रदेश कांग्रेस कमेटी ने केंद्र सरकार द्वारा शुरू किए गए रोजगार मेला को जुमला किंग का इवेंट करार दिया है। उन्होंने कहा है कि देश के युवाओं को 16 करोड़ नौकरियां देने का वादा कब पूरा किया जाएगा। प्रदेश कांग्रेस के प्रवक्ता राकेश सिन्हा ने कहा है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने सत्ता में आने पर हर साल दो करोड़ नौकरियां देने का वादा किया था, जो पिछले आठ सालों में पूरा नहीं किया। उन्होंने कहा है कि भारत जोड़ो यात्रा केवल चार राज्यों से गुजरी है और केंद्र की सरकार को यह स्वीकार करना पड़ा है कि बेरोजगारी देश की सबसे बड़ी समस्या है। यही भारत जोड़ो यात्रा की सबसे बड़ी उपलब्धि है। राज्य के किसान बनेंगे सरकारी जमीनों के मालिक। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने कहा है कि सरकार राज्य की खाली पड़ी सरकारी जमीन पर किसानों को खेती की अनुमति देगी। जब तक उस जमीन पर किसान खेती करेगा तब तक वह जमीन उसी की होगी। मुख्यमंत्री ने कारा प्रखंड में आयोजित आपकी सरकार आपकी द्वार कार्यक्रम में यह बातें कही। इस दौरान मुख्यमंत्री ने 322 करोड़ की योजनाओं का उद्घाटन व शिलान्यास भी किया। इसके साथ ही विभिन्न योजनाओं के लाभुकों के बीच 25 करोड़ की परिसंपत्तियों का वितरण भी किया है। जूनियर इंजीनियर प्रतियोगिता परीक्षा 23 अक्टूबर से। झारखंड कर्मचारी चयन आयोग के तत्वावधान में 23 अक्टूबर से डिप्लोमा स्तरीय संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा का आयोजन किया जाएगा। लगभग पैंतीस हजार अभ्यर्थी कंप्यूटर आधारित परीक्षा लिखेंगे। बता दें, बारह सौ पचासी पदों पर जूनियर इंजीनियरों की नियुक्ति के लिए परीक्षा सात नवंबर तक चलेगी। आयोग ने परीक्षा से संबंधित अभ्यर्थियों का ऑनलाइन प्रवेश पत्र निर्गत किया है, जो 18 अक्टूबर से अभ्यर्थी प्रवेश पत्र डाउनलोड कर रहे हैं। गिरिडीह में नेशनल हाईवे पर ट्रकों को लूटपाट करने वाले गिरोह का पर्दाफाश। अलग अलग राज्यों में नेशनल हाईवे पर चलने वाले ट्रकों को रोककर उसके खलासी व चालकों के साथ मारपीट कर ट्रक लूटने वाले एक बड़े गिरोह का गिरिडीह पुलिस ने पर्दाफाश किया है। पुलिस ने इस अंतर्राज्यीय गिरोह के मास्टरमाइंड के साथ सात अपराधियों को गिरफ्तार करने में सफलता पाई है। पुलिस ने लूटे हुए ट्रकों के साथ एक चार पहिया वाहनों को भी बरामद किया है। ये जानकारी डीएसपी मुख्यालय संजय राणा ने शनिवार को न्यू पुलिस लाइन में आयोजित प्रेस वार्ता में दी है।
पलामू में सोशल मीडिया पर हथियार लहराने का वीडियो वायरल, सात अरेस्ट। झारखंड के पलामू जिले में सोशल मीडिया पर दो दिन पूर्व युवक द्वारा पिस्टल लहराते हुए वीडियो वायरल होने के बाद पुलिस ने ललन यादव सहित सात लोगों को गिरफ्तार किया है। अपराधियों की निशानदेही पर मिनी गन फैक्ट्री का भी खुलासा हुआ है। ललन यादव की निशानदेही पर अरविंद सिंह को अवैध हथियार के साथ पकड़ा गया। वहीं अरविंद सिंह ने विकास सिंह से पुलिस के समक्ष तीन हथियार खरीदने की भी बात स्वीकारी है। इसमें से एक हथियार जब्त किया गया। उसने एक हथियार अभिषेक चौधरी और एक हथियार कमलेश सिंह को बेचने की बात स्वीकारी है। प्रेस कॉन्फ्रेंस में यह जानकारी एसपी चंदन कुमार सिन्हा ने दी है। पलामू से पाँच लाख का इनामी माओवादी अरेस्ट। झारखंड की पलामू पुलिस ने पाँच लाख का इनामी भाकपा माओवादी सब जोनल कमांडर राम प्रसाद यादव समेत पाँच लोगों को गिरफ्तार किया है। गिरफ्तार किए गए चार सहयोगियों में से एक महिला भी शामिल है। माओवादी राम प्रसाद पर पैंसठ से अधिक मामले दर्ज हैं। पिछले 18 वर्ष से राम प्रसाद यादव उर्फ प्रसाद यादव उर्फ सुजीत उर्फ सुखाड़ी उर्फ भंडारी फरार था। पुलिस ने पैंतालीस हजार नगद लेवी के रुपए के साथ गिरफ्तार किया है। यह जानकारी पुलिस अधीक्षक चंदन कुमार सिन्हा ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में दी है। झारखंड में एक साथ बारह जिलों में एटीएस की रेड। जेल में बंद रहकर भी अपनी सल्तनत चलाने वाले कुख्यात गैंगस्टर सुजीत सिन्हा और अमन साव के ठिकानों पर झारखंड एटीएस की टीम ने दबिश दी है। पुलिस सूत्रों से मिली जानकारी के अनुसार झारखंड के बारह जिलों में एक साथ एटीएस की टीम ने अमन और सुजीत के ठिकानों पर छापेमारी की। मिली जानकारी के अनुसार सुबह के करीब पाँच बजे से यह छापेमारी जारी है। जानकारी के अनुसार एटीएस की टीम जिला पुलिस के सहयोग से राजधानी Ranchi, हजारीबाग, पलामू, चतरा, लातेहार, जमशेदपुर, धनबाद जैसे शहरों में छापेमारी कर रही है। एटीएस के निशाने पर न सिर्फ अमन सुजीत गिरोह के सदस्य हैं बल्कि उनके करीबी भी हैं। झारखंड के सरकारी स्कूलों के छात्रों को 15 नवंबर तक हर हाल में पोशाक देने का आदेश। झारखंड के स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग के सचिव के रवि कुमार ने हर हाल में सरकारी स्कूलों के सभी बच्चों को 15 नवंबर तक पोशाक उपलब्ध कराने के निर्देश दिए हैं। उन्होंने पोशाक की राशि डीबीटी के माध्यम से बच्चों के बैंक खाते में शीघ्र भेजने को कहा है ताकि बच्चे समय से पूर्व पोशाक खरीद सके। बता दें, सचिव ने सभी जिला शिक्षा पदाधिकारियों तथा जिला शिक्षा अधीक्षकों की जेसीईआरटी रातू में हुई बैठक में स्पष्ट रूप से कहा है कि विभाग के दिशा निर्देश का अनुपालन दी गई समय सीमा के अंदर होना चाहिए। बैठक में सभी झारखंड शिक्षा परियोजना परिषद, माध्यमिक शिक्षा निदेशालय तथा प्राथमिक शिक्षा निदेशालय के भी पदाधिकारी उपस्थित थे। पदस्थापना के बाद सचिव की जिला के पदाधिकारियों के साथ यह पहली बैठक थी। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.